Hey all right and welcome to all in todays the Hindu newspaper analysis. Now daily के बेसिस पर कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस करते हैं। हर एक पर्टिकुलर न्यूज़ को UPSC प्रीलिम्स और मेंस के बेसिस पर डिस्कस करते हैं। नाउ सबसे पहला सेक्शन तो ये रहता है कि ओवरऑल जो न्यूज़पेपर है, हाईलाइटेड न्यूज़ हैं, उन सबको हम एक्सप्लेन करें। बट उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन, आज एक वीडियो आएगी पर्टिकुलर प्रीलिम्स का रिजल्ट आ चुका है 2021 का और pr publication से जो प्रीलिम्स से 16 बच्चों ने अभी तक मुझे स्क्रीनशॉट भेजी हुई है और हमारे कंटेंट क्रिएटर भी हैं हमारी टीम के, उनका भी सिलेक्शन हुआ है। तो एक वीडियो हम लेके आने वाले हैं कैसे प्रीलिम्स में 2022, देखिए 2021 तो ठीक है, 2022 के लिए कैसे प्रिपरेशन करना है, जो नोट्स हमने पढ़े थे, जो नोट्स हमने क्रिएट किए हैं, वो मैं pr publication की एंड्रॉयड एप्लीकेशन में आप लोगों से शेयर करूंगा और उसकी वीडियोस भी आपको आएंगी। नाउ उससे पहले तो pr publication जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें ही हम लिंक सभी सेंड करेंगे। स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़पेपर एनालिसिस। सबसे पहले जी ट्वेंटी की मीटिंग है, इसको हम डिस्कस करेंगे, मनरेगा से रिलेटेड है, ये पूरी न्यूज़ को डिस्कस करेंगे। upsc मेंस के भी हम आ, पूरी प्रिपरेशन करवाने वाले हैं, टोटल जो नोट्स हैं वो सब शेयर करेंगे, राइट। उनका क्या चार्जेस हैं, कैसे कैसे आप अवेल कर पाएंगे, राइट। आपको व्हाट्सएप करना है, आप पहले से ही सीट बुक करा सकते हैं अपनी 7505134891 में, राइट। इस नंबर पर व्हाट्सएप करें, अपनी क्वेरीज यहाँ पर पूछ सकते हैं। यहाँ पर UPSC मेंस के लिए इसको डिस्कस करेंगे, राइट। सेंटर ऑफ एक्सेलेंस क्या है, यूएस और इंडिया की अभी ट्रेड जो हैं रिलेशन वो बढ़ रहे हैं, इन्वेजिव एलियन स्पीसीज क्या होती हैं, उसके साथ SCIENCE AND TECH के बहुत सारे आर्टिकल हम देखेंगे। But without moving further Telegram application download करना है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication. तो यहीं पर UPSC मेंस जो शुरू होने वाला है, जिन बच्चों का भी सिलेक्शन है UPSC मेंस की भी सीरीज चलाएंगे और उसके साथ साथ ओवरऑल 2022-2023 के लिए, देखिए आज से ये सीरीज जिस जिसने भी ये वीडियो देखी है पर्टिकुलर 2022 का पूरा UPSC प्रीलिम्स और 2023 का UPSC प्रीलिम्स प्लस मेंस और 22 का UPSC प्रीलिम्स प्लस मेंस और 2021 का मेंस की हम बैच शुरू करने वाले हैं, ठीक है। तो आज से ही 31 october हो चुका है, 1 नवंबर से पूरा शेड्यूल फिक्स कर दिया जाएगा, लाइव आपको पढ़ाया जाएगा। एक एंशिएंट हिस्ट्री तो ऑलरेडी हम कर चुके हैं, देखिए इसी ग्रुप में आपको ये मिल जाएंगे। दूसरा, उसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि UPSC की प्रिपरेशन करना, हमारे साथ जुड़ना, तो आप हमारा current affair का प्लान ले सकते हैं। Yearly plan 499 rupees, date wise current, daily answer writing, phone guidance, ये सब तीनों ही प्लान ट्रिपल नाइन रुपीज़ के हैं, जिसमें yearly plan, test series, UPSC CSAT का वीडियो कोर्स आपको मिलेगा। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay, फ़ोन पे करना है और रिस्पेक्टिव आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। उसके साथ साथ जो हमारे प्लान है 2020, 2022, 2023 के, उसमें current affair भी इंक्लूड रहेगा अगर वो प्लान लेते हैं तो। नाउ सबसे पहली न्यूज़ हमने देखनी है, PM calls for united fight against Covid at G twenty. देखिए जी ट्वेंटी समिट है जिसका जो नाम है global economy and global health, कहाँ पर हो रही है? रोम में।
तो यहाँ पर कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड बातें हुई। दूसरा यहाँ पर बात क्या की गई, highlighting the need for resilient global supply chain, क्योंकि लॉकडाउन के दौरान जो सप्लाई चेन था, चाहे गुड्स और सर्विसेज का, इवन सर्विसेज का भी जो सप्लाई चेन था वो ब्रेक हुआ था। सप्लाई चेन हर चीज़ में हो सकता है, मिनरल्स में, जैसे कोल क्राइसिस अभी हमारा हुआ वो इसी के वजह से हुआ, हालांकि मानसून से ज़्यादा हुआ, मानसून बारिश ज़्यादा हुई, कोल माइनिंग अच्छे से नहीं हो पाई, एक तो ये रीज़न था, दूसरा सप्लाई चेन ब्रेक हो गई थी, तो उसी को चलते हुए उसी को बढ़ाने की बात की गई जी ट्वेंटी समिट में भी। उसके साथ साथ आ, जो है विज़न हमारा वन अर्थ वन हेल्थ, इसको भी एम्फेसाइज करते हुए और बोला गया है कि अगर फ्यूचर में कभी पेंडेमिक आता है तो कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल सॉल्यूशन हम निकालेंगे। उसके साथ साथ global minimum corporate tax 15 percent करने की भी बात की गई। अब क्या होता था बहुत बार, जैसे कोई यूएसए की बड़ी कंपनी है, एमएनसी है, ठीक है, अब भारत में जो टैक्स रेट है वो आपका है चौदह से पंद्रह परसेंट तक, इतना ही है लगभग। बट ये यूएसए की एमएनसी भारत में ना इस्टेब्लिश करके वो कहाँ पर इस्टेब्लिश करेगी, वियतनाम में, ठीक है। अब वियतनाम में वियतनाम वाले कहेंगे हम सिर्फ छः परसेंट टैक्स लेंगे आपसे, ठीक है। तो अब इससे क्या हो रहा था, जो दूसरी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, डेवलपिंग नेशन है, उन सब का वायलेशन होगा, ट्रेड प्रैक्टिसेस में वायलेशन होगा, ठीक है, क्योंकि उनकी कंपनी में अगर बेटर फैसिलिटी दी जा रही है, बट उसी के चलते हुए जहाँ पर टैक्स कम होगा तो बड़ी बड़ी एमएनसीज फिर वियतनाम, छोटी छोटी जो कंट्रीज जहाँ टैक्स बहुत कम दिया लिया जाता है उसमें इस्टेब्लिश की जाती हैं। अब सभी कंट्री को इक्वल फ़ायदा हो, कंपनी को कहाँ पर अच्छा इन्वायरमेंट मिलता है उसके बेसिस पर सेटअप करने का अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कम टैक्स वहाँ पर मिल रहा है तो वहाँ पर ही जाना है, राइट। अब ग्लोबल 15 परसेंट टैक्स हर एक देश को लगाना पड़ेगा। इससे क्या होगा, पर्टिकुलर इक्वलिटी बनी रहेगी। एमएनसीज को जहाँ पर अब बेटर फैसिलिटी मिलेगी वहाँ पर सेटअप करेगा। इंडिया में मिल रही है तो इंडिया में, नहीं तो वियतनाम में, ठीक है। वियतनाम में टैक्स कम है तो फैसिलिटी भी तो उस बेसिस पे नहीं मिलती है, ठीक है। सिंगल विंडो क्लियरेंस नहीं, और दूसरे करप्शन जुड़ जाते हैं। तो यहाँ पर है जी ट्वेंटी के बारे में पूरी न्यूज़ हमने बता दी। सॉरी फॉर द पॉज, बीच में कॉल आ गया था। नाउ हम बात कर रहे थे जी ट्वेंटी नेशंस की। जी ट्वेंटी क्या है? द जी ट्वेंटी एक इनफॉर्मल ग्रुप है नाइनटीन कंट्रीज़ का और यूरोपियन यूनियन का, जिसमें रिप्रेजेंटेटिव है आईएमएफ से और वर्ल्ड बैंक से, ठीक है। नाउ बात करेंगे जी ट्वेंटी जो मेंबरशिप की। वर्ल्ड की 85 परसेंट ग्लोबल जो जीडीपी है उनकी है, 80 परसेंट ग्लोबल इन्वेस्टमेंट उनकी है, 75 परसेंट ग्लोबल ट्रेड उनका है। जी ट्वेंटी के देश कौन कौन से हैं? अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील। तो अगर जहाँ पर ग्लोबल जीडीपी मतलब पूरे विश्व की जीडीपी का 85 परसेंट इन देश हैं, तो इसमें डेवलप्ड देश भी हैं, डेवलपिंग नेशन भी हैं। तो अब ये डेवलप्ड और डेवलपिंग देश मिलके क्या करते हैं, ग्लोबल वार्मिंग, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, ठीक है, ये पूरा इनका एम रहता है। और जो गरीब देश होते हैं वहाँ से कभी ये फंडिंग भी करते हैं, राइट, सभी का इनिशिएटिव होता है। But it does not have any permanent secretariat और हेडक्वार्टर, ये सबसे बड़ी बात है। तो आपको फंसाने के लिए UPSC क्या देगा कि जी ट्वेंटी का परमानेंट हेडक्वार्टर रोम में है, ऐसा दे देगा, तो वहाँ पर आंसर गलत हो जाएगा। हाँ, एक और चीज़, अब जो आज हम अपने वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि current affair जो इससे आते हैं द हिंदू newspaper, देखिए एक न्यूज़पेपर पढ़ना पड़ता है पर्टिकुलर, पर ऐसा नहीं कि पर्टिकुलर हर एक स्टेटमेंट के बेसिस पे देखें। आपको चार स्टेटमेंट देते हैं, उनमें से एक जो एलिमिनेट हो जाता है उसके बेसिस उसमें हेल्प करता है हमारा द Hindu newspaper. कभी कभी तो डायरेक्ट आप दो चीज़ें करनी है, विजन IAS की पढ़ लो और द Hindu newspaper को फॉलो करो, ठीक है। नाउ कल यहाँ पर देखो वो हिंदू ने अपनी तारीफ करने के लिए भी कहा है और एक सही भी बात है कि एक अगर जेन्युइन जर्नलिज्म हुआ तो सोसाइटी के बहुत सारे कंसर्न दूर हो सकते हैं, ठीक है। द हिंदू रिपोर्ट, कल की एक न्यूज़पेपर आई थी द हिंदू की, उसमें नेग, नेग, नेगेटिव नेट बैलेंस दिखा रहा था साढ़े आठ हज़ार करोड़, जो कि मनरेगा जो वर्कर्स को अलग अलग राज्यों में, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और दूसरे राज्यों में पैसे उनको नहीं दिए गए, उन्होंने काम कर लिया है, उनको पैसे नहीं दिए गए हैं, ठीक है। अगर आर्टिकल 23 की बात करूं पॉलिटी में तो फोर्स लेबर की बात की गई है। फोर्स लेबर का मतलब यही होता है कि किसी से आपने काम करवा लिया बट उसको पैसे नहीं दिए, तो वो होता है फोर्स कैटेगरी की लिस्ट में। बट अभी सरकार ने क्या कहा कि हम क्या करेंगे, अरेंजमेंट करेंगे। सेंटर कमिट कर रहा है कि हम फंड्स रिलीज करेंगे महात्मा गांधी नरेगा के लिए। और इससे पहले भी सरकार ने अपने स्टेटमेंट में ये बोला कि मनरेगा के लिए फाइनेंस मिनिस्ट्री ने पचास हज़ार करोड़ रुपए एडिशनल फंड पहले से भी इनिशियल बजट एस्टिमेट में लगाए थे और अब भी एक्स्ट्रा एडिशनल फंड की ज़रूरत होगी तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है उससे रिक्वेस्ट की जाएगी। और करंट फाइनेंशियल ईयर में भी तिरसठ हज़ार करोड़ रुपए इसमें खर्च किए गए थे। तो सरकार क्या कहती है कि हम फंड रिलीज करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर देखेंगे M G NREGA, M G NREGA Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act 7 सितंबर 2005 को इसको इम्प्लीमेंट किया था। दूसरा, ये वहाँ लागू नहीं होगा जहाँ 100% शहरी आबादी है, राइट। 2020 में भी इसके लिए फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने जो है बढ़ाया था वेजेस, जो मिनिमम वेजेस हैं वो बढ़ाए थे, 2000 तक कर दिया गया था। इसकी हिस्ट्री बहुत सिंपल है। 1991 में पीवी नरसिम्हा राव की जो सरकार है उसका प्रपोजल आता है कि यार हमें इंफ्रास्ट्रक्चर तो बनाना है, उसके साथ साथ फूड सिक्योरिटी भी जो है इंश्योर करनी है सिटीजन्स को। ना बात यहाँ पर यह आती है कि इससे पहले दो स्कीम थी, एक थी एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम पहली, जो बाद में बनी Evolve into the MNREGA after merger with food for work programme in the early 2000। तो अर्ली 2000 में प्लस एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस जो स्कीम है, ठीक है, इन दोनों का ऐड करके हमारा मनरेगा बना है। ये डायरेक्टली पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव कुछ नहीं है, सौ दिन का रोजगार मिल जाता है, इकोनॉमिक सिक्योरिटी इंश्योर हो जाती है, और जो माइग्रेशन होता है ग्रामीण क्षेत्र से शहरी क्षेत्र वो नहीं होगा। और कुछ है पहले पेज में बिल्कुल भी नहीं है। नाउ डिस्कस करेंगे next. In Bengal tribal village art fighting COVID nineteen. बच्चे क्या कर रहे थे कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड वॉल में पेंटिंग बना रहे थे। तो इस पर क्या है, ये एक अवेयरनेस कैंपेन चलाया गया। पेंटिंग को देख के सब बच्चे देखेंगे, उनके माइंड में ये साइंटिफिक टेम्परामेंट जो है इनकलकेट हो जाएगा। Now october एक से ये कैंपेन चलाया गया। इसमें जो being organised by the community radio of Jadavpur university, UNICEF का इसमें सपोर्ट मिल रहा है, ठीक है। कोलकाता बेस्ड चलचित्र एकेडमी ने भी इसको सपोर्ट किया है। इस पेंडेमिक में ऐसा नहीं कि सिर्फ रूरल आइसोलेशन हुआ है, अर्बन लोगों में भी आइसोलेशन, सोसाइटी आइसोलेशन, ठीक है, होम सिक देखने को मिला। नाउ यहाँ पर ये है कोविड नाइन्टीन के चलते हुए एक वैक्सीन को प्रमोट करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, इन्होंने आर्ट के माध्यम से बताया है। तो इसको यूनिसेफ ने भी सपोर्ट किया है। तो आप ऐसे एग्जाम्पल अपने UPSC जनरल स्टडीज़ पेपर टू में लिख सकते हैं। जब डायरेक्टली पूछा जाए कि किस तरह से हम वैक्सीन, आप क्या सजेशन दोगे या कोई ऐसा एग्जाम्पल दे सकते हो जो किसी पर्टिकुलर जगह हो रहा है और सब जगह इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, तो वो है कोलकाता में। क्या है, यहाँ बच्चे क्या कर रहे हैं, अवेयरनेस कैंपेन वैक्सीन को प्रमोट करने के लिए वैक्सीन बना रहे हो, कोविड कोविड रिलेटेड आर्ट्स यहाँ पर बनाई जा रही हैं जिसको यूनिसेफ खुद सपोर्ट कर रहा है। नाउ नेक्स्ट है centre of excellence to come up in the Rajasthan forestry training institute. अब सबसे पहली बार क्लाइमेट चेंज एक्सपर्टीज सेटअप होने वाली है राजस्थान में, और राजस्थान के भी जयपुर में, ठीक है, जयपुर में centre of excellence at the forestry and wild life training institute in Jaipur. राज्य सरकार ने इसको अप्रूवल दे दिया under the society registration act, जो समाज के अच्छे कामों के लिए किया जाता है। हमेशा शिक्षा, एजुकेशन और हेल्थ के बेसिस पर जो भी काम होगा जनरली उस बॉडी को सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के लिए ही के अंदर ही बनाया जाता है, ठीक है। इसके लिए ऐसा नहीं कि कोई अलग कानून लाएंगे, उसके लिए society registration act I think 1860 है जितना मैं रिकॉल कर पा रहा हूँ, राइट। तो यहाँ पर है, बाकी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर एक फ्रेम वर्क भी बनाया गया 1986 में under the national social forestry project, ठीक है, मैनेज करने के लिए फॉरेस्ट रिसोर्सेज को, लाइवलीहुड को, फॉरेस्टेड एरियाज़ को, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमने डिस्कस कर लिया। बट यहाँ पर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस होता क्या है, कुछ नहीं होता यार, वही एक इंस्टीट्यूट है, उसको सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा दे देंगे। इस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एक टीम शेयर्ड फैसिलिटी एंटाइटी है, That provides leadership, best practices, research, support, training किसी एक पर्टिकुलर फोकस्ड एरिया में। यहाँ पर जयपुर में क्या है, फॉरेस्ट्री से रिलेटेड वो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है। मतलब सोचो कितना तगड़ा रिसर्च होगा, प्रैक्टिसेस, बेस्ट प्रैक्टिसेस, ये सब चीज़ें वहाँ पर करी जाएंगी। नेक्स्ट न्यूज़ है US trade representative to visit India on November 22। United State trade representative हैं और इन्होंने बोला है कि हम इंडिया ट्रैवल करेंगे। इवन <clears throat> रोम पादरी हैं, वो भी इंडिया विजिट करने वाले हैं। हालांकि ये कंट्री की चीफ ट्रेड नेगोशिएटर हैं, तो इंडिया और यूएस के ट्रेड रिलेशन में भी बढ़ सकते हैं, ठीक है। बट एक इश्यू है इंडिया और यूएस के बीच में, जो रशिया से एस फोर हंड्रेड मिसाइल हम परचेस कर रहे हैं उसमें काटसा यूएसए में भी इम्पोज कर सकता है। बट वो तो हम तभी जान पाएंगे जब पर्टिकुलर जो इंडिया है, नवंबर में बोला जा रहा है, अब ये नवंबर आ गई कल से, और तब जो है डिलीवरी की जाएगी एस फोर हंड्रेड मिसाइल की। अगर हम वो रशिया से परचेज करते हैं तो अमेरिका के राष्ट्रपति जो बिडेन कौन से कौन से, देखिए बार उनके पास लिस्ट होती है, पांच वो लगा सकते हैं भारत में सैंक्शंस, राइट। तो हालांकि इंडिया, दूसरी ओर इंडिया और यूएस के ट्रेड रिलेशन भी बढ़ रहे हैं, तो मे बी काटसा उतनी एग्रेसिव तरीके से इम्प्लीमेंट ना हो पाए, ठीक है। नेक्स्ट है a movement to root out invasive alien species. Invasive alien species है क्या, मैं इसको आप पर्टिकुलर डेफिनेशन दे देता हूँ, ये आप अपने UPSC मेंस में जब भी इन्वायरमेंट के आपके क्वेश्चन आते हैं वो डायरेक्टली पूछे जाते हैं। तो CBD, convention on biological diversity, invasive alien species को कैसे डिफाइन करती हैं? ये बोलती हैं कि an alien species whose introduction and spread threaten ecosystem, जो आ जाती हैं। कभी कभी क्या होता है, जैसे मेडिटेरियन सी में कोई जहाज गया तो वहाँ से पानी डाला, कोई पौधा आ गया सपोज, वो पौधा कलकत्ता के यहाँ पर हुगली रिवर के यहाँ पर वो सपोज ड्रम नीचे गिरा दिया। अब वो क्या होगा, वो पौधा था मेडिटेरियन सी का, यूरोपियन कंट्रीज़ के इन्वायरमेंट्स में सर्वाइव कर रहा था, बट किसी वजह से वो भारत में आ गया, भारत में उगा, इंट्रोड्यूस करा और इकोसिस्टम को वो पूरा थ्रेट कर देता है, क्योंकि उनकी सबसे यूनिक फीचर यही रहता है कि इतनी जल्दी जो है वो मल्टीप्लाई होते हैं, पूछो मत, ठीक है। हैबिटाट स्पीसीज़ जो दूसरी स्पीसीज़ को बढ़ने ही नहीं देते हैं, पूरा जो न्यूट्रिशन है, ठीक है, वाटर है, वो सब खुद ले लेते हैं और पास की इकोसिस्टम पूरी तरह से डैमेज हो जाती है। तो ये ट्राई क्या कर रहे हैं कि जो नेटिव स्पीसीज़ हैं उनका इंट्रोडक्शन करना, ठीक है। कहाँ पर बात की जा रही है, पुणे में डॉक्टर सचिन पुणेकर यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है, कि नेटिव जो वहीं की स्पीसीज़ हैं उनको ज़्यादा ग्रो करें ताकि इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ ना आ पाए। तो invasive species general studies paper three बात करते हैं। इससे पहले केरला में फ्लड आया, लैंडस्लाइड आई, ठीक है, और इसके साथ साथ जो बाढ़ आई वो अपने साथ सेवरल एलियन इन्वेजिव स्पीसीज ऐसे पौधों को भी लेकर आई हमारे स्टेट्स में।
अब कोई होता है मेघालय का, कोई म्यांमार का, तो ये आते रहते हैं। इन्वेजिव स्पीसीज वही होती हैं, फिश, फंगस, बैक्टीरिया, प्लांट, कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि पौधा ही इन्वेजिव एलियन स्पीसीज हो सकता है। नाउ एग्जाम्पल क्या है, कोले वेटलैंड एक रमसार साइट है थ्रिसूर में, वो अभी अभी एक इन्वेजिव प्लांट्स कंसिडर किया गया, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है, एक एप्लीकेशन है जो बताएगी कि यहाँ पर फिशिंग अलाउड नहीं है। क्यों? उड़ीसा की बात मैं कर रहा हूँ, यहाँ पर मास नेस्टिंग की जाती है एक endangered olive ridley sea turtles के द्वारा। अब उड़ीसा को आ रहे हैं माइग्रेट करके, हर वर्ष ही आते हैं, और अभी यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जब ये मास नेस्टिंग करेंगे यहाँ पर फिशिंग नहीं की जाएगी। और यहाँ पर क्या होगा, एक बार, हालांकि इसके लिए एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन चाहिए, एंड्रॉयड फ़ोन चाहिए, जो मछुआरे होंगे, हालांकि मल्टीप्लाई अगर हम अभी के परसेंटेज देखें, स्टेट से देखें, 45% मछुआरों के पास एंड्रॉयड फ़ोन होता है। अब इसमें सरकार ने ये भी कहा है कि ये ऑफलाइन मोड में भी चल सकेगी, बट हालांकि एक बार स्टार्ट करने के तो आपको इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी, उसके बाद वो ऑफलाइन डाउनलोड हो जाएंगे। एप्लीकेशन बेनिफिट करेगा दूसरे फिशिंग बोट्स को, ट्रॉलर्स को, मोटराइज, ये सब चीज़ों को, और फ़ायदा करेगा ऑलिव रिडले टर्टल्स के लिए भी। यहाँ से स्पीसीज़ का ये मेंशन देख लेना, कौन सी स्पीसीज है, इंडेंजर्ड ऑलिव रिडले टर्टल्स हैं। हाल ही में क्या हुआ देखिए, लेबनान, लेबनान जो देश है, तो ब्रॉडकास्ट क्या होता है देखिए, बहुत सिंपल है कि लेबनान के जो आईटी मिनिस्टर हैं जॉर्ज, ठीक है, उन्होंने क्रिटिसाइज़ कर दिया सऊदी अरेबिया की मिलिट्री इंटरवेंशन जो यमन में हुई थी, ठीक है, एक प्लेटफॉर्म में ब्रॉडकास्ट कर दिया, क्रिटिसाइज़ कर दिया, ठीक है, किसको, सऊदी अरेबिया को। अब हुआ क्या, बहुत सारे जो गल्फ देश हैं अभी उन्होंने अपने डिप्लोमेट्स को विड्रॉ करना शुरू कर दिया, कहाँ से, लेबनान से। अब देखिए वैसे ही लेबनान की जो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक क्राइसिस अच्छी नहीं है, ठीक है, क्राइसिस चल रहा है अभी, इकोनॉमिक क्राइसिस। अब क्या कर रहे हैं, अपने डिप्लोमेट्स हटा रहे हैं लेबनान से, और बहुत सारे जो गल्फ कंट्रीज़ हैं, क्योंकि वो सऊदी अरेबिया के जो है सपोर्ट में होंगी, फेवर में होंगी, तो लेबनान को वो क्या कर रहे हैं, क्रिटिसाइज़ अभी कर रहे हैं। इवन यूएई ने भी अनाउंस कर लिया है कि वो भी अपने जो डिप्लोमेट्स हैं वो लेबनान से हटाएंगे, और जितने भी ट्रेड हैं, ट्रेड रिलेशन भी वो धीरे धीरे ख़त्म करेंगे। और ये भी बोला जा रहा है कि जो सिटीजन्स हैं अपने लेबनान को ना भेजें। It came a day after the Saudi and Bahraini moves hour after the Kuwait ask Lebanon envoy to leave in 48 hours. उसके बाद है साइंस एंड टेक के आर्टिकल, वही वैक्सीनेशन से रिलेटेड है, इसको डिस्कस नहीं करना है, एक ही आर्टिकल है। फिर है एशियन जो स्पाइडर है वो जॉर्जिया में मिली है, उससे कोई मतलब नहीं है। हमारा एक ही आर्टिकल साइंस एंड टेक से इम्पोर्टेंट है। अर्थ आ, की जो फॉर्मेशन कैसे हुई थी, कब हुई थी, उससे पता चल सकता है। कैसे, आईआईटी खड़गपुर, अब इन लोगों ने क्या स्टडी किया, एक मीट्रॉइड जो कि इंडिया में 2012 में गिरा था, कटोल नागपुर ज़िले में, महाराष्ट्र में, मई 2022 2012 को, ठीक है। इसमें देखने को मिलता है कि ब्रिज मैनाइट है। अब ये क्या है मिनरल, ये क्या मिनरल है? ये एबंडेंस में पाया जाता है अर्थ के इंटीरियर में, ठीक है। और इसको जो मेट्रॉइड का नाम था कटोल एल सिक्स क्रोन्ड्राइट मीट्रॉइड था, ठीक है। ये 2012 में महाराष्ट्र में गिरा था। अब ये होता क्या है, एक ब्रिज मैनाइट होगा क्या, इसमें कौन कौन से एलिमेंट होंगे? Magnesium, iron, calcium, aluminium oxide, ठीक है, ये स्ट्रक्चर से बने रहता है। उन्होंने ये भी एक्सप्लेन किया कि ये जो नेचुरली पाया जाता है केमिकल, वो इसकी कंपोजिशन से बिल्कुल अलग है, जो कि अर्थ के इंटीरियर में पाया जाता है 660 से 2700 किलोमीटर की डेप्थ में, ठीक है। अब ये इससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या पता चल जाता है कि अर्थ की फॉर्मेशन 4.5 बिलियन ईयर्स एगो कैसे हुई होगी, क्योंकि उसमें जो एलिमेंट हैं कौन कौन से हैं, मैग्नीशियम, आयरन, कैल्शियम। अब देखो ये क्या होता है, ये moon forming giant impact hypothesis इस थ्योरी को प्रूव करता है। कैसे? यहाँ पर ये बोला जाता है कि मार्स के जितना बड़ा एक जो प्लैनेट है जिसका नाम था थैला, वो नियरली 4.5 बिलियन ईयर्स एगो अर्थ के साथ कोलाइड करता है, ठीक है, अर्थ के साथ कोलाइड करता है। ये इतना ज़्यादा इम्पैक्टफुल होता है कि अर्थ की जो ऊपर की लेयर होती है करीबन करीबन साढ़े सात सौ किलोमीटर की लेयर पिघल जाती है और ये क्या होता है, ओशियन में गिर जाता है। और जो जो पार्ट रहता है जो इतना ज़्यादा इम्पैक्टफुल रहा था, उससे मून की भी फॉर्मेशन होती है, ठीक है, मून की भी फॉर्मेशन इससे होती है। तभी तो जो अर्थ है वो इंटीरियर में किससे बना है, आयरन और निकल से, क्योंकि हैवियर जो पार्ट होता है वो नीचे चले जाता है। उसके बाद है frequently asked question, controversy over Mullaperiyar dam, वही तमिलनाडु और केरला का इशू पहला, आईपीएल टेन से रिलेटेड है। और फेसबुक ने अपनी जो पेरेंट कंपनी का नाम क्या कर दिया, मेटा कर दिया। अब क्या फेसबुक को अब मेटा बोला जाएगा? नहीं। देखो फेसबुक के अभी फेसबुक डॉट I N C ही उसकी कंपनी का नाम था, अब इसका नाम क्या हो जाएगा, मेटा हो जाएगा। अब मेटा के अंदर तीन चीज़ें काम करेगी, व्हाट्सएप, फेसबुक और इंस्टाग्राम। अभी तक आप जब इंस्टाग्राम ओपन करते होगे तब क्या आता होगा, फ्रॉम फेसबुक या व्हाट्सएप फ्रॉम फेसबुक आता होगा। अब धीरे जब आप अपडेट करोगे फ्रॉम मेटा आएगा वो, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, और एंड में जितनी भी चीज़ें हैं आज का एक इंटरव्यू आएगा पर्टिकुलर वीडियो बेसिस पे, कैसे प्रीलिम्स की कितनी कट ऑफ गई और उससे रिलेटेड आगे के प्लान्स जो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और सबसे बड़ी बात है नोट्स, क्योंकि यूपीएससी में एक मेजर पार्ट रहता है क्रैक करने का नोट्स, कि आप कहाँ से पढ़ रहे हैं, कौन से नोट्स हैं, ठीक है। जो एंशिएंट हिस्ट्री है, हमारे जो नोट्स से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे इस बार भी, तो एंशिएंट हिस्ट्री का तो कोर्स आप डायरेक्ट खरीद सकते हैं। बाकी हमारे लाइफ टाइम कोर्स अभी चलने वाले हैं 2022, मतलब जिसे पूरा कंप्लीट यूपीएससी जिसमें प्रीलिम्स और मेंस के सभी चीज़ें आएंगी, वो भी हम रिलीज करने वाले हैं आज।